आजके इस वेडियो में हम कुछ important sentences सीखेंगे और इन sentences को अपनी conversation में use करेंगे और अपनी conversation improve करेंगे देखें अगर आपको ऐसे हो वो जहाँ जाना चाहता है उसे जाने दो वो जहाँ जाना चाहता है ये एक sentence है उसे जाने दो ये εκ sentence है इन दोनों sentences को मिलाकर हम अपनी पूरी बात कह रहे हैं वो जहां जाना चाहता है उसे जाने दो अब इन दो sentences में जो पहला sentence वो जहां जाना चाहता है यह want to के structure में बनेगा यानि subject के बाद आपका want to आएगा फिर verb की first form आएगी अगर आपका subject he, she, it और कोई भी singular noun हो तो पिर आप wants to कीजेगा want mess लगा दीजेगा ठीक है आगे जो sentence है उसे जाने दो इसको हम let के साथ मनाएंगे let में हम दूसरे बंदे को permission देते हैं authority देते हैं कि तुम्हें जो करना है तुम कर लो तो let के बाद हमारा आता है objective pronoun यानि के me, us, him, her, it, them ठीक है और उसके बाद आपकी verb की first form आएगी अब यह sentence देखें वो जहां जाना चाहता है उसे जाने दो वो जहां जाना है हम इसके लिए कहेंगे he wants to go वो जहां जाना चाहता है where he wants to go where he wants to go उसे जाने दो let him go अब इसकी arrangement कर लें क्योंकि let वाला sentence पहले आता है और wants वाला बाद में आता है तो आप ऐसे कहोगे let him go where he wants to go let him go where he wants to go ठीक है एक और sentence देखें वो जिससे मिलना चाहती है whoever she wants to meet whoever she she के साथ आएगा wants whoever she wants to meet उसे मिलने दो let her meet let आगया let के बाद क्योंकि लड़की है objective pronoun तो हर आएगा फिर आगया work की first form meet let her meet अब इसको अरेंज कर लें let her meet वाला पहले लिए आएगे let her meet whoever she wants to meet उसे मिलने दो जिससे वो मिलना चाहती है let her meet whoever she wants to meet let वाला sentence पहले आएगा और want वाला बाद में आएगा अब एक और sentence देखे वो जो खरीदना चाहते हैं उन्हें खरीदने दो उन्हें खरीदने दो let them buy हमारा जो objective pronoun है वो them हैगा let them buy उन्हें खरीदने दो जो वो खरीदना चाहते हैं what they want to buy जो के लिए आगया what फिर they want to buy let her live the way उसे रहने दो let her live जैसे वो रहना चाहती है the way she wants to live the way she wants to live let her live उसे रहने दो the way she wants to live जैसे वो रहना चाहती है एक और sentence देखें वो जिससे बात करना चाहता है उसे करने दो let him talk ठीके अब talk के साथ to आता है तो यहां to लगाईगा के लिए आगया, whoever, क्योंकि इंसान के लिए उज़ और है, तो whoever आएगा, he wants to talk to, जिससे वो बात करना चाहता है, let him talk to whoever he wants to talk to, उसे बात करने तो जिससे वो बात करना चाहता है, अर एक sentence आपके लिए है, वो जो खाना चाहती है, उसे खाने दो, वो जो खाना चाहती है उसे खाने दो उसे खाने दो यह पहले बनाईएगा उसके बाद वो जो खाना चाहती है आगे आएगा ऐसे sentences हम उस्वक्यूस करते हैं जब हम किसी को अलाओ कर दे हो permission दे रहे हो कि भाई आप जो भी करना चाहते हो करो हमें कोई अतराज नहीं है चीक है तो उसके लिए आप let का structure यूज़ करोगे और उसके बाद want to का structure यूज़ करोगे बाद में इन sentences को बनाईए अपनी conversation में practice कीजिए keep staying with us, thanks for watching